Hello students, welcome once again. Students, आज की वीडियो में हम ग्रामर से future indefinite tense को स्टडी करेंगे। future indefinite tense, जैसा कि इसके नाम से पता चल रहा है, फ्यूचर मीन्स भविष्य। जो सेंटेंस, जो भी कोई बात हमारी भविष्य से रिलेटेड होती है उसे futuretense के अकॉर्डिंग माना जाता है। इस tense की पहचान के लिए हमने लिखा है क्रिया, it means verb, के अंत में या फिर वाक्य के अंत में गा, गी, गे आता है, जैसे जाएगा, खाएगा, देखेंगे, इस तरह से। स्टूडेंट्स, ये जो पहचान बताई गई है आपको, ये हिंदी वाक्य के लिए बताई गई है। जब भी कभी हिंदी के वाक्य के अंत में गा, गी, गे या फिर किसी क्रिया के अंत में, जैसे, जैसे यहाँ पर जाना क्रिया है और जाने के लिए हम यहाँ बोल रहे हैं जाएगा, तो ये futuretense हो जाता है। यही इसकी पहचान है कि हिंदी वाक्य के अंत में गा, गी, गे या फिर जाएगा, खाएगा, देखेंगे, सुनेंगे आदि शब्द आने पर उसे future indefinite tense कहा जाता है। इन वाक्यों में जो हेल्पिंग वर्ब, सहायक क्रिया हमें यूज करनी है, वे है विल या फिर शैल। शैल जो हेल्पिंग वर्ब है ये आएगी आई और वी के साथ। जब भी कभी वाक्य में यदि हम आई या वी लिखेंगे तो हम इसके साथ शैल का प्रयोग करेंगे। और अगर दूसरे कोई सब्जेक्ट्स हैं जैसे कि he, she, it, you, they या फिर कोई नाम, तो हम उसके साथ विल का प्रयोग करते हैं। तो बेसिकली आपको केवल इतनी सी बात याद रखनी है कि आई और वी के साथ शैल आएगा और बाकी सभी शेष सभी सब्जेक्ट्स के साथ हम विल का प्रयोग करते हैं। जनरली वर्ब की इसमें फर्स्ट फॉर्म आती है। रूल के अकॉर्डिंग देखेंगे तो हम इस सेंटेंस को इस प्रकार लिखेंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट, कर्ता, उसके बाद इसी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग विल या शैल का प्रयोग। जैसा सब्जेक्ट होगा उसी के अनुसार हम विल या शैल का प्रयोग करेंगे। इसके बाद लिखेंगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उसके बाद आएगा ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ एक सेंटेंस लिखा है, मैं कल जयपुर जाऊंगा। यहाँ पर मैं हमारा सब्जेक्ट है क्योंकि जाने का काम कौन कर रहा है, मैं, तो मैं के लिए आ जाएगा आई। और आई के साथ जैसा कि अभी अभी हमने पढ़ा था, आई के साथ हम कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे, विल या शैल। आई के साथ हम यूज करेंगे शैल।
I shall go to Jaipur tomorrow. इस तरह से ये आपका सेंटेंस ट्रांसलेट हो गया। आई यहाँ पर सब्जेक्ट है, उसके बाद हमने आई के अकॉर्डिंग शैल का प्रयोग किया, फिर उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म गो आ गई और ये है ऑब्जेक्ट जयपुर और आने वाला कल tomorrow. I shall go to Jaipur tomorrow. अब यहाँ प्रैक्टिस के लिए आप तीन अफर्मेटिव सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करना सीखिए। ये सेंटेंस कहलाते हैं अफर्मेटिव क्योंकि इनमें एक सिंपल बात कही गई है, ना तो कोई नेगेटिव सेंस है और ना ही कोई प्रश्न पूछा गया है। इन्हें कहते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस। प्रधानमंत्री कल अजमेर जाएंगे। प्रधानमंत्री की English prime minister, prime minister will go to Ajmer tomorrow. Next is वह बस स्टैंड पर मेरा इंतजार करेगी। शी, यहाँ पर वह शी एक लड़की है, शी के साथ लिखेंगे will. She will, इंतजार करना ये क्रिया है, इंतजार करेगी तो wait. She will wait for. Students याद रखिएगा कि वेट जो वर्ब है इसके साथ हम फॉर प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं। Wait for. She will wait for me, मेरा इंतजार करेगी तो मेरे के लिए आ जाएगा मी। सबसे पहले सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और अब यहां से स्टार्ट हो गया ऑब्जेक्ट। फॉर मी मेरा, बचा क्या, बस स्टैंड पर, at bus stand. She will wait for me at bus stand. वह इस वर्ष पास हो जाएगा। He will pass. पास हो जाना, इसके लिए इंग्लिश आएगी pass. He will pass this year. इस तरह से ये future indefinite के अफर्मेटिव सेंटेंस आप बना सकते हैं। स्टूडेंट्स, अभी जो हमने सेंटेंस सीखे हैं future indefinite के, उसी का एक अपोजिट रूल हमें और समझना होगा।
जब वाक्य में धमकी, आदेश, अनिवार्यता या बाध्यता हो तो विल और शैल का नियम उल्टा हो जाता है। वैसे ये रूल ज़्यादातर आता नहीं है एग्ज़ाम वगैरह में, लेकिन फिर भी क्योंकि ये ग्रामर का पार्ट है तो आपको इस चीज़ की नॉलेज ज़रूर होनी चाहिए। आई और वी के साथ अभी हम आपसे कह रहे थे कि शैल का प्रयोग करना है, लेकिन इसी का नियम उल्टा हो जाता है यदि वाक्य में कोई धमकी दी जा रही है, कोई आदेश दिया जा रहा है, किसी चीज़ को करने का कंपल्शन है, बाध्यता है कि आपको ये अवश्य करना है, ज़रूर करना है, तो हम इनके नियम को जहां विल का प्रयोग होता है तो शैल का कर देंगे, और शैल का प्रयोग जहां हो रहा था वहां विल का यूज करेंगे। आई और वी के साथ अभी हमने शैल पढ़ा था, लेकिन अगर ऐसी सिचुएशन सामने आती है तो हम शैल का प्रयोग नहीं करते, विल का प्रयोग करते हैं आई और वी के साथ। You, he, she, it, they के साथ शैल का प्रयोग करते हैं। जैसे यहाँ सेंटेंस दिया गया है, वह आज जरूर आएगी, तो आज जरूर आएगी के लिए देखो बाध्यता आ गई, जरूर आएगी, अनिवार्यता है। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, she shall come today. इस तरह से हम यहाँ शी के साथ आना तो चाहिए था विल, लेकिन लिख देंगे शैल। और नेक्स्ट सेंटेंस भी इसी तरीके से है, वह तुम्हारी मदद अवश्य करेगा। तो अवश्य की सिचुएशन जब सेंटेंस में आती है futureindefinite में, तो हम यहाँ ही के साथ विल का प्रयोग ना करके शैल का प्रयोग करेंगे। ही शैल हेल्प यू, बस इतना सा सेंटेंस आएगा। और यहाँ पर फिर हमें अवश्य और जरूर शब्द की इंग्लिश लिखने की कोई जरूरत नहीं होती, इसी अपोजिट हेल्पिंग वर्ब से हम इस चीज को शो कर देते हैं। और स्टूडेंट्स एक बात और बताएं, जनरली क्योंकि इंग्लिश स्पीकिंग करते समय, इंग्लिश को बोलते समय कोई भी शैल का प्रयोग ज्यादातर नहीं करता है, मोस्टली विल का ही प्रयोग हर एक सेंटेंस में किया जाता है। आई विल, शी विल, हर जगह विल का प्रयोग करते हैं। तो केवल ये स्पीकिंग के लिए है। अगर आपको ग्रामर की नॉलेज बहुत अच्छी रखनी है तो आपको ये बारीक नियम, ये छोटी-छोटी बातें भी ज़रूर पता होनी चाहिए। आई होप आपको ये टॉपिक अच्छी तरह से समझ में आया होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.